so guys, आपके video हम बात करने वाले हैं VEO के वाइस 028 एड़ाइस के दरा आप green dot problem को solve भी कैसे कर सकते हो guys काफी लोग comments करते है green dot क्या है green dot क्या है क्या हमारी call को record करता even guys बहुत सारे ऐसे comments आते रहते आप देखो green dot धो है एक indicator light है बस आपको indicate करता है जब आप camera चालू करते हैं तो camera का indication दिखाता है जब आप microphone चालू करते हैं तो microphone का sign दिखाता है लेकिनी confusing यह है कि भाईया जिखाता क्यों है क्या हमारी जब हम call पर बात करते हैं तब भी आता है इसका काम है microphone चालू है तो आपको दिखाना camera चालू है तब भी आपको दिखाएगा indicator तो अब हम समझते हैं पहले तो create करके एक बार मैं आपको दिखा रहता हूं दोगो मेरे पास एक phone है अगर मैं यहां पर camera को open कर दूँ तो मेरे पास यहां पर एक green dot create हो जाएगा हलाकि एक green dot आपको अच्छे से दिखाएगा नहीं दे रहा हूँगा लेकिन एक control center में अगर मैं दिखाना चाहूँ lighting काफी ज़्यादा है तो यहां पर देख तो एक sign corner में green dot आ रहा है पर के से lighting जादा हो नहीं को यहां से अच्छे से दिखाएगा नहीं दे रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है आपको green dot को कहां कहां बनता मैं आपको दिखाता हूँ green dot बनता है WhatsApp call करेंगे तब या पर camera access करेंगे तब screen recording करेंगे तब लेकिन screen recording आपको में भी साथ वीवो में नहीं मिलता है एक बार ट्राइ कर लेना लेकिन अगर किसी से बात कर रहे है वह इंटरनेट चालू है तब भी दिखाए देगा तो यह सारे अगर आप camera access कर रहा है तो अगर आपने ऐसी कोई चीज नहीं कर रहे हो जैसे नहीं camera इस्तेमाल कर रहे हो नहीं microphone इस्तेमाल कर रहे हो तब भी यह वह हमेसा आ रहा है तब दिक्कत हो सकती है तब ऐसे केस में आपको यह जो settings मिली है जो feature मिला है तो इसमें आपको ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर आप उने कोई चीज ऐसी access नहीं कर रहे हो नहीं camera इस्तेमाल कर रहे हो नहीं microphone तब यह green dot आ रहा हो वहां पर दिखा रहा है कि आप camera इस इसे case में आपको alert होना है आपको अपने internet connection को बंद करना है अपने phone को completely factory data reset कर देना है इसके बाद जो भी applications को आप इस्तेमाल करें वो genuine applications हो play store की ना की third party बहुत सारी ऐसे applications होती है जो आपके without permission को आपको access करती है अगर मालेजे camera का access हो रहा है अगर आप इस्तेमाल नहीं कहा रहे है camera तो मतलब आपको कोई देख सकता है यह चीज़े बहुत इतना जादा easy भी नहीं है लेकिन यह चीज़े आपके लिए बहुत harmful हो स सुन सकती है तो इस चीज़े इसका हमेशा ध्यान रखे और जो information मैंने दी है आप इसे customer support team पो call करके भी ले सकते है वी care की नाम से आपके phone के अंदर numbers होंगे आप numbers में लिंक देदूंगा discussion में उस number पे call करके भी अपनी जानकारिया ले सकते है और COT चाहिए वज़े तो मैं comment करके पोच सकते है